नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Algo Crab के वीडियो ट्यूटोरियल में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपको TOTP किस तरीके से एक्टिवेट करना है अगर आप Angel Broking का अकाउंट यूज़ करते हो तो। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें जाना होगा एंजल की वेबसाइट पर, जो कि है smart A P I dot angel broking dot com. Smart A P I dot angel broking dot com पर जाने के बाद हमें एनेबल TOTP पे क्लिक करना होगा। जब हम एनेबल TOTP पे क्लिक करते हैं तो एक विंडो खुलेगी जिसमें ये हमसे हमारे क्लाइंट आईडी और पासवर्ड मांगेगा। तो हमें अपने क्लाइंट आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डालने होंगे। डालने के बाद जब हम लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये हमारे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजेगा। वो ओटीपी हमें यहाँ पे डालना है, 647126। तो जैसे ही मैंने अपना मोबाइल का रजिस्टर्ड ओटीपी डाला, इसने मुझे एक स्कैनर खोल के दे दिया। अब आपको क्या करना होगा, अब आपको गूगल प्ले स्टोर से एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी अपने मोबाइल में। ठीक है, मैं यहाँ पे आपको वेब ब्राउजर पे दिखा रहा हूँ, लेकिन आपको वो अपने मोबाइल में इंस्टॉल करनी है। एप्लीकेशन का नाम है दोस्तों गूगल ऑथेंटिकेटर। यहाँ पर आप गूगल प्ले स्टोर पर गए और यहाँ पे आपने सर्च किया गूगल ऑथेंटिकेटर। अलग अलग कंपनीज के आते हैं, आप गूगल का भी कर सकते हो, माइक्रोसॉफ्ट का भी कर सकते हो, किसी का भी कर सकते हो। मैं यहाँ पर गूगल का कर रहा हूँ। ठीक है, ये गूगल ऑथेंटिकेटर है। ये वाला आपको एप्लीकेशन आपको दिख रहा होगा, ये इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद इसकी कुछ स्क्रीन्स दिखेंगी आपको। वो क्या करना होगा, वहाँ पर एक बटन आएगा स्कैन करने का, उसमें आपको ये वाला कोड स्कैन करना है। जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आपके मोबाइल में कुछ इस तरीके का दिखेगा। ठीक है, और स्कैन करने के बाद आपके मोबाइल में वो कनेक्ट हो जाएगा आपके ट्रेडिंग अकाउंट के साथ और फिर कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब यहाँ तक अब आपका TOTP जनरेट हो गया है। ठीक है, जब भी आप स्मार्ट एपीआई के साथ कनेक्ट करेंगे हमारे प्लेटफॉर्म पे तो वो TOTP चाहिएगा। अब आपको क्या करना होगा, वेबसाइट पे जाके लॉगिन करना है। मैं लॉगिन कर रहा हूँ यहाँ पे, ये मैंने अपना अकाउंट लॉगिन कर दिया। और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर ऑथेंटिकेशन के टैब में जाना है और ऑथेंटिकेशन के टैब में जाने के बाद आपको Angel Broking में आईडी, पासवर्ड और TOTP डालना है। ठीक है, TOTP आपको कहाँ से मिलेगा, जो आपने अभी ऑथेंटिकेटर की ऐप डाउनलोड की है, जब आप उसको ओपन करेंगे तो उसमें आपको कुछ कोड्स दिखाई दे रहे होंगे और वो कोड जो है वो हर थर्टी सेकेंड्स के बाद चेंज हो जाते हैं। तो आपको जल्दी से वो डालना है उसमें से देख के, और आपको देखना है कि टाइम आपके पास पूरा होना चाहिए। अपडेट करना है आपको। अपडेट करने के बाद गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप गेट एक्सेस टोकन पे क्लिक करेंगे, रीडायरेक्ट करके डैशबोर्ड पे ले आएगा। इसका मतलब टोकन एक्टिवेट हो गया। फिर आप वैलिडेट टोकन पे यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो कि टोकन आपका वैलिड है या नहीं है। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अभी भी आपको अगर कोई प्रॉब्लम या कंफ्यूजन है तो आप हमें दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, हम आपकी मदद कर देंगे। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading. और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल को, बहुत सारे लोग सब्सक्राइब ही नहीं करते हमारे चैनल को, प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। Bye bye.